नमस्कार, मैं हूं अंकित शर्मा और आप देख रहे हैं The Lokswar। गाय हमारी माता है...ये नारे आम हो चुके हैं। इतने आम कि अब लोगों ने इस पर भरोसा करना भी छोड़ दिया है। आजकल गाय हमारी माता से ज्यादा राजनीतिक अनुष्ठान के तौर पर इसका इस्तेमाल कुछ ज्यादा ही हो रहा है। राजनीति में वैसे तो सांप्रदायिकता का कुछ ज्यादा ही स्कोप है, पर आज की खबर काफी प्रेरक और प्यारा है। दरअसल सरकार ने एक जर्मन महिला को पद्मश्री से सम्मानित करने का फैसला किया है। अब आपका सवाल होगा कि ये खबर प्रेरक और प्यारा कैसे है, तो वो ऐसे है कि उस महिला का नाम फ्रेडरिक एरिना ब्रूनिंग है और वो जर्मन है और वो भारत में रहकर लगभग 1800 गायों की सेवा करती हैं, जिनमें हिष्ट पुष्ट गायें तो होती ही हैं, साथ साथ वैसी गायें भी होती हैं जिसे उसके मालिक के द्वारा छोड़ दिया जाता है या फिर वो विकलांग होते हैं। ऐसा नहीं है कि वो हमेशा से गाय की रक्षा करना चाहती थी, पर जब उनकी उम्र 25 साल थी तब वह उत्तर प्रदेश के मथुरा घूमने आई थी, जहां उन्होंने गायों की खराब हालत को देखा और फिर वह भारत में ही रहने का उन्होंने फैसला कर दिया और इन गायों की ही होकर रह गई। गायों को इतनी तकलीफ में देखकर उनसे रहा नहीं गया और उन्होंने आजीवन भारत में रहकर उनकी सेवा करने की ठानी और वो 25 सालों से भारत में हैं और लगभग 1800 गायों और उनके बच्चों की देखभाल करती हैं। दिलचस्प बात तो यह है कि वहां के लोग उन्हें सुदेवी माता जी के नाम से जानते हैं और वहां उनकी इतनी इज्जत है कि अगर गलती से उन्होंने किसी आवारा गाय को पाल लिया तो उसका मालिक जो उसे छोड़ गया था आवारा हालत में, वो उसे सम्मान पूर्वक माता जी के गौशाले से ले जाता है और उसे आशीर्वाद के तौर पर भी देखता है। अगर इन गायों की पाल, पालने की लागत की बात करें तो माता जी बताती हैं कि उन्हें इन गायों की सेवा में 35 लाख रुपए का लागत लगता है प्रत्येक महीना, जिनमें से 6 से 7 लाख वह अपने अभिभावक से लेती हैं। उन्होंने यह भी बताया कि उनके यहाँ 60 लोग गौरक्षा का काम करते हैं, यानी कि उनके गौशाला में 60 कर्मचारी काम करते हैं। अब भारत सरकार ने उन्हें पद्मश्री देने की योजना बनाई है, जिससे वह काफी खुश हैं। लेकिन इनके साथ एक और समस्या है और वो है हर साल वीजा को रिन्यू करवाने की समस्या। उन्होंने हमेशा से लॉन्ग टर्म वीजा या फिर भारतीय नागरिकता की मांग की है, जिससे कि वह इन गोवंशों की रक्षा कर सकें। गोवंश रक्षा की एक उदाहरण यह भी है और दूसरी उदाहरण वो जिसमें कि एक शक के आधार पर लोगों को मार दिया जाता है। फैसला हमेशा जनता करती है, तो इस बार भी जनता को ही करना चाहिए कि असली गोवंश रक्षक है कौन। क्या वो वीरतंत्र जो सिर्फ दिखावे के लिए गाय को माता कहता है और अगर संदेह हुआ तो किसी को भी बीच सड़क पर चलते मारपीट कर देता है।
और एक यह महिला है जो कि अपने देश की नहीं है, लेकिन अपने देश की गायों के लिए, जिन्हें हम माता कहते हैं और जिन्हें हम माता के तौर पर दिखाते हैं, उन्हें पाल रही हैं, उनकी सेवा कर रही हैं, उनका ख्याल रख रही हैं। तो असली गौरक्षक कौन है, इसका जवाब मैं आपके लिए छोड़ देता हूं। लेकिन एक सवाल जरूर करना चाहूंगा कि ये गांधी का देश है, उनके मूल्यों का देश है, जहां हिंसा शोभा नहीं देती है और हमें फ्रेडरिक जैसे लोगों की खासा जरूरत है। इसी तरह की तमाम जानकारियों के लिए आप सब्सक्राइब करिए The Lokswar चैनल को, और अगर आप फेसबुक पर यह वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। शुक्रिया।